Dhanteras, जिसे धनत्रयोदशी के नाम से भी जाना जाता है, वह पहला दिन है जो भारत के अधिकांश हिस्सों में दिवाली के त्योहार का प्रतीक है। यह हिंदू कैलेंडर माह अश्विन या कार्तिकेय कृष्ण पक्ष के तेरहवें चंद्र दिवस त्रयोदशी को मनाया जाता है। धन्वंतरि, जिनकी पूजा Dhanteras के अवसर पर भी की जाती है, धन्वंतरि को आयुर्वेद का देवता माना जाता है, जिन्होंने मानव जाति की भलाई के लिए और उसे बीमारी की पीड़ा से छुटकारा दिलाने में आयुर्वेद का ज्ञान प्रदान किया। भारतीय आयुर्वेद, योग और प्राकृतिक चिकित्सा राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस के रूप में मनाने के अपने निर्णय की घोषणा की, जो पहली बार 28 अक्टूबर 2016 को मनाया गया था। Dhanteras धन्वंतरि की पूजा है। हिंदू परंपराओं के अनुसार धन्वंतरि समुद्र मंथन के दौरान उभरे थे। उनके एक हाथ में अमृत से भरा घड़ा था और दूसरे हाथ में आयुर्वेद के बारे में पवित्र ग्रंथ था। उन्हें देवताओं का चिकित्सक माना जाता है। यह त्योहार लक्ष्मी पूजा के रूप में मनाया जाता है, जो शाम को मिट्टी के दीपक जलाए जाने पर किया जाता है। देवी लक्ष्मी की स्तुति में भजन या भक्ति गीत गाए जाते हैं और देवी को पारंपरिक मिठाइयां अर्पित की जाती हैं। महाराष्ट्र में एक परंपरा है जहां लोग सूखे धनिये के बीजों को गुड़ के साथ हल्के से पीसते हैं और मिश्रण को नैवेद्य के रूप में चढ़ाते हैं। Dhanteras पर जिन घरों में दिवाली की तैयारी के लिए अभी तक सफाई नहीं की गई है, उन्हें पूरी तरह से साफ किया जाता है और सफेदी की जाती है। शाम के समय स्वास्थ्य और आयुर्वेद के देवता धन्वंतरि की पूजा की जाती है। धन और समृद्धि की देवी लक्ष्मी के स्वागत के लिए रंगोली के पारंपरिक रूप बनाए जाते हैं। उसके लंबे समय से प्रतीक्षित आगमन का संकेत देने के लिए पूरे घर में चावल के आटे और सिंदूर पाउडर से छोटे पैरों के निशान बनाए जाते हैं। Dhanteras की रात को लक्ष्मी और धन्वंतरि के सम्मान में पूरी रात दिए जलाए जाते हैं। हिंदू इसे नई खरीदारी, विशेषकर सोने या चांदी की वस्तुओं और नए बर्तनों की खरीदारी के लिए बेहद शुभ दिन मानते हैं। ऐसा माना जाता है कि नया धन या कीमती धातु से बनी कोई वस्तु सौभाग्य का संकेत है। आधुनिक समय में Dhanteras को सोना, चांदी और अन्य धातुएं, विशेषकर बर्तन खरीदने के लिए सबसे शुभ अवसर के रूप में जाना जाता है। इस दिन उपकरणों और ऑटोमोबाइल की भी भारी खरीदारी देखी जाती है। इस रात आकाश में दीपक जलाए जाते हैं और तुलसी के पौधे के आधार पर प्रसाद के रूप में और दियों के रूप में रोशनी की जाती है, जिन्हें घरों के दरवाजे के सामने रखा जाता है। यह रोशनी दिवाली त्योहार के दौरान असामयिक मृत्यु को रोकने के लिए मृत्यु के देवता यम को दी जाने वाली एक भेंट है। यह दिन धन और समृद्धि बढ़ाने के उद्देश्य से मनाया जाने वाला उत्सव है। Dhanteras में लक्ष्मी के रूप में सफाई, नवीकरण और शुभता की सुरक्षा के विषय शामिल हैं। दक्षिण भारत, विशेष रूप से तमिलनाडु में ब्राह्मण महिलाएं नरक चतुर्दशी, जो कि धनत्रयोदशी है, की पूर्व संध्या पर मारुंडू बनाती हैं, जिसका अनुवाद औषधि के रूप में होता है। मारुंडू को प्रार्थना के दौरान चढ़ाया जाता है और नरक चतुर्दशी के दिन सूर्योदय से पहले खाया जाता है। शरीर में त्रिदोषों के असंतुलन को दूर करने के लिए मारुंडू का सेवन किया जाता है। आमतौर पर गुजराती परिवार नए साल का जश्न मनाने के लिए दाल भात और मालपुआ का आनंद लेते हैं। माना जाता है कि धनत्रयोदशी के दिन देवी लक्ष्मी समुद्र मंथन के दौरान दूध के सागर से प्रकट हुई थीं, इसलिए त्रयोदशी के दिन देवी लक्ष्मी की पूजा की जाती है। एक लोकप्रिय किंवदंती के अनुसार जब देवताओं और असुरों ने अमृता का दिव्य के लिए समुद्र मंथन किया तो धन्वंतरी देवताओं के चिकित्सक और विष्णु के अवतार अमृत का एक घड़ा लेकर निकले।